नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Face2Face, आपके साथ मैं हूं पंकज रौतेला। Face2Face में आज जिस मुद्दे पर बात होनी है वो बात है भाषाई मर्यादा की, क्योंकि अनुराग ठाकुर ने एक मंच से कुछ शब्द कहे, गोली मारो, और इन शब्दों की आवाज जब ओवैसी साहब तक पहुंची तो उन्होंने कहा मुझे गोली मारो, समय बताओ और जगह बताओ कहां पर आना है। कर्नाटक के एक मंत्री हैं, पर्यटन मंत्री अनुराग ठाकुर के बयान का समर्थन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर देश विरोधियों को गोली नहीं मारेंगे तो क्या बिरयानी खिलाएंगे। इसी पर आज Face2Face में दो मेहमान हमारे साथ होंगे, उनसे आपका परिचय करा देता हूं। संदीप दुबे जी बीजेपी से हमारे साथ हैं और फजील अहमद मुस्लिम स्कॉलर हमारे साथ हैं। आप दोनों का स्वागत है। अनुराग ठाकुर के बयान पर जारी है सियासत। अनुराग ठाकुर ने कहा गोली मारो,
देश के गद्दारों को,
तो अनुराग ठाकुर को ओवैसी ने किया चैलेंज।
मैं तुमको चैलेंज कर रहा हूं अनुराग ठाकुर, तुम किसी जगह की निशानदेही कर दो भारत में, मैं आने तैयार हूं, मारो मेरे सीने पर, मैं देखना चाह रहा हूं।
सियासी गलियों से लेकर हिंदुस्तान पूछ रहा है, क्या ओवैसी खुद को गद्दार ठहरा रहे हैं?
देश के गद्दारों को, देश के गद्दारों को,
मैं तुमको चैलेंज कर रहा हूं अनुराग ठाकुर, तुम किसी जगह की निशानदेही कर दो भारत में, मैं आने तैयार हूं, मारो मेरे सीने पर, मैं देखना चाह रहा हूं।
तो दौर बयानों का चल रहा है, वो भी विवाद पैदा करने वाले बयानों का। ऐसे बयान वीर निकल कर आ रहे हैं जो मंची भाषा के स्तर को चकनाचूर कर रहे हैं। सीएए के खिलाफ एक तरफ प्रदर्शन चल रहा है तो दूसरी तरफ दिल्ली चुनाव की चमक भी मंचों पर देखी जा सकती है। बीजेपी के अनुराग ठाकुर ने सियासी मंच से एक बयान दिया, सुनिए।
देश के गद्दारों को तक आवाज आनी चाहिए, गिरिराज जी को सुनाई दे। देश के गद्दारों को, देश के गद्दारों को, देश के गद्दारों को।
अनुराग ठाकुर के गद्दारों को गोली मारने के बयान पर बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। AIMIM चीफ Asaduddin Owaisi ने अनुराग ठाकुर के बहाने सीधे प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधा। ओवैसी ने कहा कि जहां बुलाओ आने को तैयार, मारो मुझे गोली। सुनिए आप भी क्या कहा ओवैसी ने।
मारना है मारो, मैं तुमको चैलेंज कर रहा हूं अनुराग ठाकुर, तुम किसी जगह की निशानदेही कर दो भारत में, मैं आने तैयार हूं, मारो मेरे सीने पर, मैं देखना चाह रहा हूं।
तो जहां बुलाओ आने को तैयार, मारो मुझे गोली। ओवैसी के बयान के बाद सियासी गलियों से लेकर अब इस बात पर चर्चा होने लगी है कि क्या अनुराग ठाकुर के बयान का जवाब देने के साथ ही ओवैसी ने अपने आप को गद्दार घोषित कर दिया है।
देश के गद्दारों को गोली मारो को, कितनों को गोली मारोगे अनुराग ठाकुर तुम? मैं जानता हूं कि तुम्हारी नजर में गद्दार कौन है। तुम्हारी नजर में असदुद्दीन ओवैसी गद्दार है, तुम्हारी नजर में वारिस इम्तियाज जलील गद्दार है, मगर याद रखो अनुराग ठाकुर, तुम्हारी सरकार के बंदूक की गोलियां खत्म हो जाएंगी, मगर हम इतने तादाद में हैं कि तुम्हारी गोलियां हमको खत्म नहीं कर पाएंगी।
अनुराग ठाकुर के विवादित बयान से जहां एक ओर यह सवाल उठ रहा था कि मंचीय भाषा के स्तर को नेताजी क्यों गिरा रहे हैं, तो वहीं ओवैसी ने अनुराग ठाकुर को चैलेंज कर इस विवाद को और हवा देने का काम किया है। साथ ही ओवैसी के बयान पर यह पूछा जा रहा है कि क्या ओवैसी अपने आप को गद्दार ठहरा रहे हैं। Bureau report, R9TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand. तो आज सवाल यही है, क्या ओवैसी अनुराग ठाकुर के उस बयान का जवाब दे रहे थे? क्योंकि अनुराग ठाकुर ने गद्दारों का जिक्र किया तो ओवैसी को मिर्ची क्यों लगी? क्या ओवैसी अपने आप को गद्दार ठहरा रहे हैं, मान रहे हैं? इस बयान से क्या मतलब निकल कर आता है? दो मेहमान हमारे साथ आमना सामना करने के लिए तैयार हैं। चर्चा की शुरुआत फजील अहमद साहब मैं आपसे करना चाह रहा हूं, मुस्लिम स्कॉलर हैं और ओवैसी साहब को भी आप जानते ही होंगे, उनके कई बयान इस तरीके से आते हैं जो बिल्कुल लीक से हटकर होते हैं। प्लीज शुरू कीजिए।
देखिए, ओवैसी साहब का बयान तो लीक से हट के आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन अनुराग ठाकुर का बयान आपको लीक से हट के नहीं दिखाई दे रहा है। अरे, उनकी नज़र में मुसलमाने गद्दार है इस देश के अंदर, और दो लोगों के बीच की लड़ाई है, गांधी और गोडसे की लड़ाई है। गांधी के लोग आज भी बाहर बैठे हुए हैं तो गोडसे के लोगों को गांधी के लोग गद्दार दिखाई दे रहे हैं। बात मुसलमान की नहीं है, सभी कमजोर, दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक सभी लोग इनकी नज़र में गद्दार हैं। क्यों इसलिए गद्दार हैं कि आज मुसलमान सड़क पर बैठ करके अपने हक हकूक की बात करने लगा है, इसलिए ये चुभ रहा है इनको इनके चुभने से हम चुप बैठने वाले नहीं हैं। हम लोकतांत्रिक देश में रहते हैं। अनुराग ठाकुर को अब तक एफआईआर हो जाना चाहिए था, लेकिन सरकार क्यों नहीं एफआईआर कर रही है? मंत्री पद से क्यों नहीं हटा रहे? जिस तरह ये एक मंची भाषा है, आप किसको, जोगिंदर सिंह पकड़ा गया है कश्मीर के अंदर, क्यों नहीं गोली मार रहे उसको? वो गद्दार नहीं था, क्यों नहीं गोली मार दी अभी तक उसको? अरे किसको गद्दार बोल रहे हो? मंच पर चुनावी भाषण में आप क्या बोलना चाहते हो? किस बात वोट मांग रहे हो? आप मुसलमानों को टारगेट करते हो, आप दलितों को टारगेट करते हो, आप पिछड़ों को टारगेट करते हो। आप क्या, आप चंद परसेंट लोग जो है इस देश की, देश के मालिक बन बैठेंगे और जो चाहेंगे वो बोल लेंगे। मैं कह रहा हूं कि अनुराग ठाकुर के ऊपर अभी तक मुकदमा कायम हो जाना चाहिए था, लेकिन सरकार ने अभी तक मुकदमा कायम नहीं किया।
नहीं, ओवैसी कह रहे हैं कि गोली उन्हें मारनी चाहिए, ओवैसी साहब ही करवा देते मुकदमा अगर उन्हें ऐसा लगता है, उनके लिए कहा है।
और आज जिस तरह से नहीं, ओवैसी साहब सरकार में है, सरकार किस बात के लिए है? सर अगर ओवैसी साहब बोल देते, हम बोल देते, एक मिनट में मुकदमा कायम हो जाता, बिना किसी के एप्लीकेशन पर मुकदमा कायम हो जाता।
जी जी संदीप दुबे जवाब दीजिए जल्दी प्लीज।
लेकिन ओवैसी साहब बोले, ओवैसी साहब क्या हैं?
देखिए,
ओवैसी साहब भुक्तभोगी हैं, वो गांधी के लोग हैं, गोडसे के लोग, उन, उनसे क्या करेंगे, उम्मीद क्या है?
बड़ा मुश्किल दौर है साहब। आ, हमारे मित्र जो हैं गोडसे का नाम लेते हैं, गांधी जी का भी नाम लेते हैं, और वो बार बार भूल जाते हैं कि ये व्यक्तिवादी आप क्यों हो गए हैं। इस देश के अंदर अच्छे हिंदू भी हैं, बुरे भी हिंदू हैं, अच्छे मुसलमान हैं, बुरे भी मुसलमान हैं, अच्छे भारतीय भी हैं जो देश से प्यार करते हैं, कुछ ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि जो देश से नहीं प्यार करते। तो अगर कोई बुराई को टारगेट करके और कोई बात कह रहा है, अपनी विषय को रख रहा है, वस्तु स्थिति को रख रहा है, तो उसको आप क्यों ले लेते हैं कि आप ही बुरे हो? अनुराग जी ने ये तो नहीं कहा कि देश का मुसलमान जो है गद्दार है, उन्होंने तो ये कहा कि जो गद्दार लोग हैं, गलत लोग हैं, वो हिंदू भी हो सकते हैं, मुसलमान भी हो सकते हैं, इस देश में कहीं भी किसी कोने में छुपे हो सकते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। मुझे ये लगता है कि देखिए, हम लोग हर बात को, हर विषय को हिंदू मुस्लिम को देखते हैं, जोड़ के देखते हैं, ये लगता है कि अच्छी बात नहीं है। देखिए, इस देश की सबसे अच्छी विशेषता है, सूरज जब रोशनी देता है तो क्या वो सब पे नहीं पड़ता? वो देख के देता कि एक जगह पड़नी चाहिए, दूसरी जगह नहीं पड़नी चाहिए। आज भारत के पास ऐसा प्रधानमंत्री है जो सबके लिए काम करता है, वो ये देख के काम नहीं करता कि मुझे मुसलमानों के लिए काम नहीं करना और हिंदुओं के लिए काम करना, सिखों के लिए काम करना, ईसाइयों के लिए काम करना। जिस विषय पे हमारे मुस्लिम भाई नाराज हैं, उनको लगता है, वहां की बहनों से पूछा गया, वो बहनें कहती कि मेरे पतियों को भारत से बाहर भेजने की साजिश है, इसलिए हम धरने पे बैठे हुए। उनका गुस्सा है, तो उनको आप लोग समझाएंगे, कौन समझाएगा? ओवैसी जैसे लोग जो नेता हैं उनको समझाना चाहिए, आप जैसे नेता को समझाना चाहिए कि किसकी लड़ाई, किसके लिए लड़ाई और कौन सा डर। आपको कभी डर नहीं लगता। टीवी में जब डिबेट करते हैं, मोदी जी को गाली देते हैं, अमित शाह जी को गाली देते हैं, आपको तो डर नहीं लगता। पूरे देश के अंदर जो आपके इलाके हैं, जो हिंदू यहां रहता है, बहुसंख्यक है, वो गाय तो नहीं खाता। आपके तरफ बहुत से लोग बछड़े और गाय का सेवन करते हैं, खूनों की नदियां गंदे गंदे नालों में बहती रहती है तो भी तो वो बुराई नहीं करता, आपको डर उसके लिए नहीं लगता, आपको सिर्फ ये क्यों?
नहीं नहीं, ये टॉपिक का ये इशू है ही नहीं। नहीं दुबे जी, मैं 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 बयान बयानों को लेकर और भड़काऊ बयानों को लेकर, जहां एक तरफ अगर फजील साहब ये कहते हैं कि अनुराग ठाकुर ने मंच से भाषा की गरिमा को गिरा दिया, एक भड़काने वाला बयान दिया, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए, तो ओवैसी साहब महाराष्ट्र Mumbai से क्या बोल रहे हैं वो भड़काने वाली बात नहीं है, क्योंकि उन्होंने नाम नहीं लिया था, उन्होंने नाम नहीं लिया था।
देखिए, देखिए साहब,
संदीप फजील जी आप जवाब दीजिए इस बात का, वो नाम नहीं लिया, अपने आप ही किसी चीज को मान लेना और उस पर
देखिए, नहीं नहीं, दुख इसी बात का है, नहीं नहीं,
देखिए,
रिएक्ट करना।
दुख इस बात का है कि उन्होंने नाम नहीं लिया, नाम लेना चाहिए था उनको।
हम्म
उनके नन में जो भी गद्दार है, डिफाइन कैसे होगा डिफाइन? आप खेल खेल देखने जाते हैं, एक मिनट पर बीच में मैं नहीं बोला था आपको, आप तो आप बोलिए, मैंने नहीं नहीं, हम जा रहे डिबेट छोड़ के, गलत बात ये, मैं आपके बीच में नहीं बोला, आप मेरे बात पूरा होने के बाद बोलिएगा।
अरे भाई अन्ना का आंदोलन हुआ था, नहीं मैं बता, अन, आप बोलिए।
आप खेल के मैदान में जर्सी नंबर दो ने गोल मारा तो हम कहते हैं ना कि अरे जर्सी नंबर दो बहादुर है, जर्सी नंबर दो ने गोल मारा। आप क्या बात कर रहे हैं? अरे खुल के कहोगे मुसलमान गद्दार, हम सुनने को तैयार हैं, हम जानते हैं कि हम गांधी के लोग हैं, हम गा, गांधी की सजा मिल रही है हमको, हम गांधी के कहने पर हिंदुस्तान में रुके थे, हम गांधी से प्यार करते थे, हम गांधीवाद को ले रहे, इसकी सजा हमको इस सरकार दे रही है, हमको गांधीवादी की सजा, क्योंकि गोडसे के लोग हैं, गांधी के दुश्मन, उन्होंने गांधी की हत्या कर दी। हमारे विचार को कितने दिन वो बर्दाश्त करेंगे? चालीस साल से इस देश में हमारे विचार को दबाया जा रहा है, वो कभी कांग्रेस के राज में, कभी भाजपा के राज में, यही वो तक शक्तियां हैं जो दोनों तरफ खेल खेलती हैं, आम इंसान को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं कहना चाहता हूं, अगर जोगिंदर सिंह गद्दार था तो क्यों नहीं गोली मार दिया ठाकुर ने उसको? और हम कहना चाहते हैं, ये खेल क्या खेल रहे ये लोग, अंदाज से तीर क्यों चलाते हो भाई? नाम लेके अगर मर्द के बच्चे हो तो नाम लेके बोलो, हम सुनने के लिए तैयार है तुम्हारे मुंह से कि अनुराग ठाकुर मुंह से बोले कि मुसलमान गद्दार है।
संदीप दुबे जवाब दीजिए प्लीज, ये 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 रुकने का वक्त नहीं है, आपके आपके जवाब का इंतजार है प्लीज।
देखिए ये ये इनकी स्वीकृति है, मैं तो ये नहीं कह सकता, मैं सिर्फ ये कह सकता हूं कि ये डर की बात कर रहे हैं, ये घबराहट की बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि आप परेशान हो।
हम डर की बात कर ही नहीं रहे।
आप देखिए इस देश के अंदर बयालीस लाख सैनिक हैं उन भारत भारतीय सेना के, उनको आप चिक चिक के बल, बलात्कारी कहते हैं, हत्यारा कहते हैं, उसके आप समर्थक में हैं। आज इस देश के बर्बादी के जहां नारे लग रहे हैं, फिर भी आप भारत के शान में, आप इसी देश में हैं, आपको सस्वीकार देश ने स्वीकार कर रखा है, आपको आपको बुरा लगता है।
नहीं, अनुराग ठाकुर सही बयान दे रहे हैं ना, अनुराग ठाकुर ने मन से सही बोला, आप ये ये कहना चाह रहे हैं?
देखिए मैं यही कहता हूं, देखिए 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 सर, एक चीज देखिए, इनकी चिल्लाहट बौखलाहट ये है कि जो लोग भी मुसलमान समाज के राजनीति कर रहे हैं वो सोचते हैं कि मुस्लिम उनका वोट बैंक है, वो बाल बाल ये भूल कर जा रहे हैं कि देश में जो बुराई है, बुराई के खिलाफ हाँ, लड़ना हम सबकी जिम्मेदारी है, क्योंकि हम सबके अच्छे और बुरे कर्म से हमारा राष्ट्र प्रभावित होता है।
ये कर्नाटक के एक मंत्री हैं, पर्यटन मंत्री जी, मैं इनका बयान लेकर भी आया हूं, इन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने कहा बिरयानी नहीं खिलाएंगे, उन्होंने सही कहा है।
हम सबको इस देश में रह के अच्छा काम करना है। अनुराग जी, अन्ना का आंदोलन हुआ था, हम लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था, हर देश के कोने कोने में, गली गली में इनके भी लोग घूम घूम के ये नारे लगाते थे, कि देश के गद्दारों को गोली मारो साले को। देश में जो भ्रष्टाचार है उसके खिलाफ नारे लगते थे, देश में बुराई के खिलाफ नारे लगते थे। तो ये एक नारा है आम जनजीवन में कि वो बुराई के खिलाफ लड़ना चाहता है। उनकी अभिव्यक्ति ये नहीं है कि वो कोई मिले उसको गोली मार दो। उनका कहने का मतलब है कि ऐसे लोगों को बहिष्कार करना चाहिए, ऐसे लोग देश के लिए रक्षक नहीं है, हितैषी नहीं है। तो राष्ट्र प्रेम की भावना हमारे में भी है, आप में भी है। हम क्यों ऐसा सोच के बैठे हैं, हमारे मन मस्तिष्क में क्यों संकीर्णता घर कर गई है कि अगर कोई भी बुराई की बात हो रही है तो हम उस जगह क्यों स्थापित कर रहे हैं?
जी।
क्या आप लोग बुराई का प्रतिनिधित्व कर रहे हो? क्या आप बुरे हो? आपको स्वीकृति, फिर भी आप कह रहे हो बुरे हो और फिर भी आपको रहने का अधिकार है। ये कितनी बड़ी बात है। इसका मतलब ये देश कितना सहिष्णु है, सबको लेके चलना। आप ये कहते कि मैं उस बुराई का परित्याग कर रहा हूं, ये कहते कि कोई भी मुसलमान इस देश में गद्दार नहीं है, सुन के सीना चौड़ा हो जाता।
फजील अहमद,
लेकिन आज ओवैसी जी ने मुस्लिम समाज के लोगों को शर्मिंदा करने का काम किया है।
फजील अहमद, ये बात ये बात इसलिए जरूरी है क्योंकि अनुराग ठाकुर के बयान को लेकर कल ही हमने चर्चा की इसी प्रोग्राम में कि ये मंचीय भाषा का स्तर क्यों गिर रहा है, इस तरह के भड़काऊ तरीके के बयान क्यों आ रहे हैं, जिससे चुनाव आयोग भी सख्त दिखाई दे रहा है। ये हम कल चर्चा कर रहे थे अनुराग ठाकुर को लेकर। आपको नहीं लगता कि ओवैसी ने इस पर रिएक्ट कर और इसे सीधे अपने से जोड़कर, अपने से तो जोड़ा ही जोड़ा, साथ ही साथ तमाम मुस्लिम समाज से भी जोड़ दिया? ऐसे लोग नहीं भड़काने वाला काम करते हैं।
देखिए, एक तो दुबे जी की बात का पहले मैं जवाब दे दूं, फिर आपकी जवाब दूंगा। इन्होंने कहा कि आप बलात्कारी कहते हैं फौज के फौज के लोगों को। हमारे परिवार के लोग भी फौज में हैं, हमारे परिवार के लोग भी लगातार शहीद हुए हैं, हर लड़ाई में शहीद हुए हैं, कारगिल से लेकर के सब जगह शहीद हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे परिवार के लोग फौज में नहीं हैं। लेकिन जिस गोगोई जिस गोगोई अफसर ने एक पत्थरबाज को जीप से बांध के घुमाया और यही अनुराग ठाकुर ने सबसे पहले उसको अपने Facebook वॉल पे बधाई दी थी, वही गोगोई लड़की के साथ पलट पकड़ा गया कि नहीं पकड़ा गया? तो साबित तो हो गया कि बलात्कार करते हैं। सब लोग नहीं करते, चिन्हित करके लोग करते हैं। हम तो कहेंगे नहीं गोगोई अगर कर रहा है, बलात्कार कर रहा है, लड़की के साथ पकड़ा गया होटल में, तो हम नहीं कहेंगे। जोगिंदर सिंह अभी आतंकवादी के साथ पकड़ा गया, कितने कितने लोग बेगुनाह मारे गए जिसकी चार्जशीट दाखिल किया जोगिंदर सिंह ने, आज उनकी जान वापस।
तो आप उस आतंकवादी के साथ हैं?
एक फिर आप बीच में बोल रहे हैं, नहीं आप फिर पूछ रहे हैं, नहीं आप रुक जाइए, आप रुकिए, अभी मेरी बात पूरी होने दीजिए।
नहीं, आप उन बुरे लोगों को प्रतिनिधित्व करते हैं।
अभी तो मैं आपकी बात के जवाब दे रहा हूँ, अभी भाई साहब की बात के जवाब बाकी है। दूसरा सवाल यह है कि ओवैसी साहब ने अपने ऊपर ले लिया, कोई आज नई बात है क्या? हम तो पिछले 25-30 साल से सुन रहे हैं। इसी देश में नारा लगता था कि मुसलमानों दो ही स्थान, पाकिस्तान या कब्रिस्तान। रोका किसी ने इस देश में उस नारे को? लोग तो कर देते थे, हम वो भी सुने हैं। यही नारा लगता था। आज खुशी की बात इस बात की है कि उन्नीस सौ बानबे से लेकर के आज संघर्ष की एक मुकाम पर हमारे मुसलमान समाज के लोग खड़े हो रहे, तो अनुराग ठाकुर डर के मारे मुसलमान का नाम नहीं लेके शॉर्टकट तरीके से उन्होंने कह दिया। नहीं तो इसी देश में नारा लगाया कि मुसलमानों दो ही स्थान, पाकिस्तान या कब्रिस्तान। हम तभी भी नहीं पाकिस्तान गए और कब्रिस्तान भी नहीं गए, जिसको जाना था चला गया। और आज लड़ाई इस देश के अंदर, हम गांधी के लोग हैं इसलिए हमको टारगेट किया जा रहा है। हम गांधी के कहने पर इस देश में रुके थे, इस देश को अपना मान के रुके थे, इसलिए गोडसे के लोग सत्ता से आ गए हैं, किसी वजह से सत्ता में आ गए हैं, इसलिए आज हमारे ऊपर उनको उनको अच्छा नहीं लग रहा है कि कैसे मुसलमान जिसको हम दबा के रखे, जिसको हम कुचल के रखे, जिसको हम बर्बाद करके रखे, आज सड़क पर खड़ा होकर अपने इंसाफ की लड़ाई लड़ रहा है।
संदीप दुबे जवाब दीजिए जल्दी प्लीज, वन बाय वन फटाफट जवाब दीजिएगा।
देखिए, बड़ी बड़ी मजेदार बात है। मेरे मित्र दुर्गा माता को इनके जो राजनेता है जिसको ये सपोर्ट कर रहे हैं, वेश्या कहते हैं, बुरा भला कहते हैं, उसको ये स्वीकृति दे रहे हैं।
अरे स्मृति ईरानी ने कहा, हम थोड़े कर रहे, आप ही के मंत्री ने कहा, पार्लियामेंट में कहा, अरे पार्लियामेंट में स्मृति ईरानी ने कहा, अरे सुनिए ना आप, आप अरे अरे भूल जाते हैं आप, आप भूल जाते हैं स्मृति ईरानी, हम याद दिला रहे हैं आपको, बोल लीजिए, हम याद दिला रहे थे आपको।
महिषासुर महिषासुर को अपना बाप बता, सुनिए, अपना बाप M F M F Husain, M F Husain, जब मैं बोल रहा था तो आप मुझे बोल तो लेने दीजिए, बोल लेने दीजिए सर, सर सर आप भूल जाते हो ना, आप आप चिल्लाते बहुत हो, जब आप बोलते हो तो बोलने नहीं देते हो, और जब हाँ उसके बाद आप दिलाई, आप दुर्गा, सरस्वती, लक्ष्मी माँ की नंगी पेंटिंग एम एम हुसैन साहब बनाते हैं, उनके आप समर्थक करते हो और कह, कहते हो कि भैया हमें यहाँ पे तो बहुत दबाया जा रहा है। आप बताओ, कश्मीर के अंदर यहां रहो या छोड़ के भाग जाओ, अत्याचार होता है, तब आपको इस देश में दबाया जा रहा होता है, क्योंकि आपको, आप उसके समर्थक होते हो। सिख के दंगों में जो सिखों को बांध दिया जाता है और उसको इस तरह की घिनौनी हरकत होती है, तब आप वैसे ही लोगों के, उन्हीं पार्टियों के समर्थक होते हो। आप हर जगह अपनी विचारधारा नकारात्मक क्यों बना के रखे हुए? ये देश आपका है, इसकी स्वीकृति है। आप सोचते हो कि गांधी जी ने यहां रखा था, तो गांधी जी के देश में मिलजुल के भी तो रहा जा सकता है, भाईचारे में रहा जा सकता है। क्या नफरत के साथ रहा जा सकता है? क्या कट्टरता के साथ रहा जा सकता है? ये तो आपको डिसाइड करना है। लेकिन हम कह रहे हैं कि ये आज जिस मोदी जी से आप विरोध कर रहे हो, जिस मोदी जी को आप दुश्मन मान रहे हो, उन्होंने किया क्या? इस देश के अंदर कोई भी संविधान को अपने देश की रक्षा के लिए काम करेगा वो आपका दुश्मन हो जाएगा। इस देश में मां बहन बेटियों की इज्जत कैसे बरकरार रखे, बेहतर भारत कैसे बने, हम सब मिलके साथ कैसे रहें, इस भारत की सुरक्षा कैसे तय हो, वो बेहतर काम करेगा, वो दुश्मन हो जाएगा। ये देश हमारा आपका जितना है, दोनों आदमी का बराबर बराबर का है।
फजील अहमद जवाब प्लीज।
तो हम कब ये समझेंगे कि हमें मिलके इस देश को आगे बढ़ाना है?
अनुराग ठाकुर, अनुराग ठाकुर राज्य मंत्री हैं फाइनेंस के,
ये कब आएगा? ये विषय कब आएगा? ये इसलिए नहीं आ पा रहा है साहब कि आप जैसे नेता जो मुस्लिम समाज के नेतृत्व कर रहे हैं नेता, वो मुसलमानों को मुख्यधारा में आने ही नहीं देना चाहते, आने वो चाहते हैं कि मुस्लिम समाज भटका रहे।
सुनिए, आप सुन लीजिए, हो गया बात, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, अरे हो गया, हम बता रहे हैं, आप सुन लीजिए। अनुराग ठाकुर राज्य मंत्री हैं फाइनेंस के, उनको तो इस इलेक्शन में ये बताना चाहिए कि बैंक क्यों बंद हो रहा है, वित्तीय हालत खराब क्यों है इस देश की, तमाम बेरोजगारी क्यों हो रही। आज दिल्ली के अंदर, एक मिनट सुन लीजिए, सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए, इसमें, अरे सर सुनिए ना, आप सुनिए, अरे सुनिए तो, अरे सुनिए, अरे सुनिए, अरे सुनिए, आप सरकार में हैं, आपको सुनना पड़ेगा, अमित शाह मत बनिए।
ये तो आपको पूछना था ना, आपके नेता को पूछना था इस विषय पे। आप संसद में चुन के आपके संसद आए, जो महाशय बोल रहे हैं वो इस विषय पे सदन के अंदर चर्चा कर सकते थे, उनको जवाब मिलता, अनुराग जी जवाब देते। सुन लीजिए, आप सुनिए, आप विषय को बिल्कुल इधर से उधर मत करिए। आप विषय को विषय को विषय पे रखिए और सुनिए सर, जनाब सुनिए, हम लोग विषय पे ही बात कर लें।
सुनिए, विषय, अरे सुन लिया आपकी, आप पहले हम जवाब दे ले उसके बाद आप बात कीजिएगा।
आप क्यों बटे हुए हो? क्यों बांट के रखना चाहते हो इस मुल्क को?
अरे सर हम सुनिए, आप बांट के रखना चाहते, आप ही, आप, आपने कहा कि ओवैसी मुस्लिम पॉलिटिक्स कर रहे, और आप क्या कर रहे, आप क्या कर रहे बोलिए?
क्यों चाहते हो कि मुसलमान मुख्य धारा में न जुड़े? क्यों ऐसी क्यों राजनीति कर रहे हो आप? इस विषय को हम इस भारत को जोड़ने की पॉलिटिक्स कर रहे हैं, हम उन शाहीन बाग वालों को भी अपना मानते हैं, लेकिन वो लोग वो लोग बांग्लादेश मुसलमान भारत में कैसे रहे इसके लिए लड़ाई है, पाकिस्तान का मुसलमान भारत में कैसे रहे इसके लिए लड़ाई है।
नहीं, आप कैसे जुड़ रहे, एक कैसे जुड़ रहे, कौन गया आज तक शाहीन बाग में? एक भी मंत्री का आदमी, सरकार का एक भी मंत्री, सरकार, सरकार के, सुनिए, सरकार में, सरकार, यही तकलीफ है आपको, आप वही नारा लगाते थे ना, आप वही नारा लगाते थे कि मुसलमान दो ही स्थान, पाकिस्तान या कब्रिस्तान।
जो भारत का मुसलमान भारत में है उसको कोई दिक्कत नहीं है, उसको कोई लड़ने की जरूरत नहीं है, वो तो घर बैठा हुआ है, वो घर बैठा हुआ है। ये प्रायोजित आंदोलन है, इस देश को बांटने का आंदोलन है, इसको कोई भी एक भारत का अच्छा नागरिक जो हो उसको स्वीकार नहीं करेगा।
कह तो दिया आपने कि देश को बांटने का नारा है, मुसलमान शाहीन बाग में देश को बांट रहा है। सड़क पे आप नहीं चौदह से पहले बैठे, आप आंदोलन नहीं किए, आप चार महीना पार्लियामेंट इस देश में बिजली, एक मिनट सुन लीजिए, एक मिनट सुन लीजिए, बिजली बनाने का सुन लीजिए, अरे सर सुनिए, अरे सुनिए, ऐसा नहीं चलेगा, अरे सुनिए, अरे सुनिए, मैं कह रहा हूं, अरे मैं सुनिए,
ये आंदोलन जो पहले आंदोलन जितने हुए वो महंगाई पे हुए, बिजली पे हुए, व्यवस्था परिवर्तन पे हुए, भ्रष्टाचार पे हुए, पाकिस्तान के लोगों को भारत में नागरिकता मिले इसके लिए नहीं हुआ। और आपने स्वीकार किया कि गांधी जी ने हमें रोका था इस भारत में, तो जब आप स्वीकार करते गांधी जी ने रोका था, जो लोग चले गए वो वहां नागरिक हैं, बहुसंख्यक हैं, आप यहां पे अल्पसंख्यक हो, आपकी सुरक्षा हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन उन बहुसंख्यक लोगों को फिर लाके क्यों भारत में बचाना चाहते हो?
यही तकलीफ है आपको कि क्यों रोका, यही तकलीफ है आपको। अरे काहे को आपकी जिम्मेदारी है? बा, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान की जिम्मेदारी है।
क्यों बचाना चाहते हैं हमारे मित्र?
बाबा साहब अंबेडकर के संविधान से प्रधानमंत्री बने आप, और संविधान ने हमको इजाजत दी है, और उसी संविधान को मान के हम शाहीन बाग में बैठे हुए।
उस संविधान की अगर जिम्मेदारी है तो आप मानिए, सर्वोच्च न्यायालय आप गए हैं, सर्वोच्च न्यायालय का फैसला आने दीजिए, इंतजार करिए।
आज सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए, स्मृति ईरानी ने कहा कि दुर्गा वैश्या है पार्लियामेंट में।
आप तो बहुत अच्छे नेता हैं, बहुत अच्छे राजनेता हैं, आपकी राजनीति माफ करिएगा स्मृति ईरानी, ये
थोड़ा शब्दों का शब्दों का चयन थोड़ा सा
आप सुन लीजिए,
बिल्कुल अपशब्द की बात है,
देखिए देखिए दोनों दोनों
सुन लीजिए, स्मृति
स्मृति जी कभी ऐसे
मेहमानों से रिक्वेस्ट है मेरी
ईरानी ने
भाषा का
प्लीज।
कहा, स्मृति
प्रयोग नहीं कर सकते। ये ये
नहीं नहीं फजील अहमद साहब
ईरानी ने
मुस्लिम समुदाय के
शब्द
पार्लियामेंट में कहा,
लोगों ने इस
आप दोनों
सुन लीजिए,
तरह की भाषा, इस भाषा का बिल्कुल
देखिए संदीप जी
स्मृति ईरानी ने पार्लियामेंट में कहा, आपने क्या
ये वापस लें, ये वापस लें, ये
संदीप
कार्रवाई किया?
वापस लें, ये
जी और फजील अहमद
हम हम तो कह रहे कि
वापस लें, ये गलत बात भाषा,
शब्दों का चयन थोड़ा सही
श्रद्धा है, हम माँ तो माँ
गलत बात बोल रहे हैं, ये
रखिएगा प्लीज,
होती है, चाहे कोई हो,
गलत बात आप बोल
ये
उससे मतलब हमारा
रहे हैं, गलत भाषा बोल
शब्दों पर नजर
नहीं है,
रहे हैं,
है हमारी।
लेकिन आ, आप ही की स्मृति ईरानी ने पार्लियामेंट में कहा यह बात, और आपने क्या कार्रवाई किया बता दीजिए।
ये भाषा गलत बोल रहे हैं। आप सुन लीजिए, ये आप, आपके लोगों द्वारा ये फैलाई जाती है, आपके लोगों द्वारा इस तरह काम किया जाता है।
और आ, हम क्यों कहेंगे?
आज इस देश की ये व्यवस्था, ये व्यवस्था आज हुई है, आप लोग खुद अपने को गद्दार मानने को तैयार हो, ये गलत है, घृणित काम है।
हमारे, हमारे कुरान ने कहा है कि लकुम दीन वलिय दीन, आप जो है, आप जो है अपने दीन की हिफाजत कीजिए, दूसरे के दीन की इज्जत कीजिए।
और आप जैसे राजनेता जो हैं इस देश को बांटने का काम कर रहे हैं।
हम किसी भी माँ को माँ चाहे कुछ हो, माँ माँ होती है।
प्लीज इस देश को देश रहने दीजिए, इस मुल्क को मुल्क रहने दीजिए।
लेकिन स्मृति ईरानी ने पार्लियामेंट में कहा, जो कुछ आप कह रहे हैं ये स्मृति ईरानी ने कोई मुसलमान नहीं कहता है।
आपको स्मृति ईरानी जी से इसलिए चिढ़ है कि वो बेहतर काम कर रही है, वो दुर्गा का अवतार है, वो लक्ष्मी का अवतार, इसलिए आपको दिक्कत हो रही है।
और रहा सवाल एम एस हुसैन का, तो एम एस अगर कोई कार्रवाई चाहे फजील हो,
आपको कुछ देश के लिए अच्छा आदमी करेगा, आपको उस हर व्यक्ति से दिक्कत है। आप अपनी भाषा को अमर्यादित करके रखेंगे, उस पर आक्षेप लगाएंगे, और आक्षेप लगाने के बाद आप चित भी मेरी पट भी मेरी, हर तरफ से जीत आपकी होनी चाहिए।
फजील अहमद,
देखिए अभी ये बोलने नहीं दिए,
अब आप तो पूरा बोल गए, आपने इतने
बोलिए।
दुर्गा माँ के बारे में, दुर्गा, एक मिनट सुनिए,
गंदे भाषा का प्रयोग आपने किया, इतने
देखिए
दुर्गा माँ के बारे
गंदे, आप
भाषा भाषा देखो
में आप ही ने जो बात बोला, ये
आप आप जो है, आप
भाषा खराब नहीं होनी चाहिए।
स्मृति ईरानी ने, हम सुन लीजिए, हम नहीं कह रहे, स्मृति ईरानी आपकी मंत्री हैं, पार्लियामेंट में उन्होंने ये बात कही।
इतने इतने
आ, अरे सर आप क्या राजनीति करते हैं?
कब कही? आप, आप ऐसी ऐसी भाषा का क्या प्रयोग करेंगे?
अरे आप क्या राजनीति करते हैं?
इस तरह का बात क्या आप बात करते हैं?
पार्लियामेंट में पूछिए, एंकर बैठे हैं कि स्मृति ईरानी ने दुर्गा माँ के बारे में क्या कहा?
इस तरह आपके द्वारा, आपके लोगों के द्वारा गलत के विषय विषय को बिल्कुल गंभीरता को ना समझते हुए ये गलत गलत बातें, गलत गलत बातें आपके द्वारा फैलाई जा रही।
और सुन लीजिए, आप ये बात हम पे कह रहे, हम पर कह रहे हैं आप ये बात।
मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि गलत बोलने से कोई चीज सच नहीं हो जाती। आप यहां बोलिए कि आप इस देश के लिए हो, आप देश के गद्दार नहीं हैं, आप नेता हैं, आप, आप इस देश के गद्दार नहीं हैं, ये स्वीकार करिए कि आप भारत के हैं और भारत माता से प्यार करते हैं।
तो आप कहिए अनुराग ठाकुर से कि आप राज्य, आप अपनी वित्तीय व्यवस्था बताओ, आपको गद्दार कौन कह रहा है? तो क्यों नहीं अनुराग ठाकुर को जेल भेज रहे हैं? मुकदमा क्यों नहीं कायम करा दिया अब तक?
क्या बोला उन्होंने, क्या गलत कह दिया?
नहीं, जो भी कहा, आखिर चर्चा जो हो रही है ना, गलत नहीं होता तो चर्चा क्या होती?
वो आंदोलन में इस तरह के नारे होते हैं। अरे भाई, अगर उन्होंने गलत किया तो चुनाव आयोग कार्रवाई करेगा।
अरे अगर उन्होंने कहा, अरे हम क्यों जाए, हमको आदत पड़ गई सुनने की, वो जितना गद्दार कहे कहे, हम कुछ फर्क नहीं पड़ता, हम, हम ना कोई एफ I R लिखाएंगे ना कोर्ट में जाएंगे।
आप चुनाव आयोग के पास जाइए, आप अपने को गद्दार को प्रूव करने पे लगे हुए हैं। क्या इस देश में, इस देश में हिंदू होना ही गुनाह है? क्या हिंदू होना गुनाह है?
हम चाहते हैं कि बड़ बोले बदतमीज लोग, बदतमीज लोग कितनी बदतमीजी कर सकते हैं, हम देखना चाहते हैं।
चुप रह, चुप रहा रहे इंसान, कुछ बोले नहीं, कुछ बोले नहीं, कुछ बोले नहीं, कुछ बोले नहीं।
हम इतना ना उनको बदतमीज बना देंगे कि जनता उनको जूता मारेगी। हम इतना उनको बुलवाएंगे, हम ना एफ I R करेंगे ना हम अदालत जाएंगे। हम इतना ना उनको बदतमीज बना देंगे कि इतना वो बदतमीजी उनसे करवा देंगे कि जनता जूता से खुद मारेगी उनको।
देखिए, देखिए क्या दिक्कत है कि मुस्लिम समाज के अंदर जो राजनीति है वो ऐसे हो रही है कि सच और गलत में ये लोग फर्क ही नहीं समझ पाते।
हम किसी मुकदमा में नहीं जाएंगे, हमको नहीं मुकदमा में जाना, ना हमको कोई। अरे सर आप बताओ, बैंक क्यों बंद हो रहा है? राज्य मंत्री काम है ये बताना।
सही को सही और गलत को गलत कहना, अगर गलत है तो भाई ये गलती बार बार होगी।
राज, अरे जोगिंदर को क्यों नहीं गोली मार दिया? जो आतंकवादी के साथ पकड़ा गया उसको क्यों नहीं गोली मारे?
सर जो गलत है उसकी सजा मिलेगी, मुकर्रर है, मुकर्रर है उसकी सजा, उसकी सजा मुकर्रर है।
क्यों नहीं गोली मारे, ये हम पूछना चाहते हैं।
इस देश में गलत करने, काम करने वालों के लिए कोई जगह नहीं है।
जोगिंदर पकड़ा गया आतंकवादी के साथ, उसको गोली क्यों नहीं मारे आप? आप मार के आए होते तब आपको बहादुर समझते।
आप ध्यान रखिए, आप ध्यान रखिए, आप ध्यान रखिए, लेकिन गलत राजनीति आप हम नहीं होगा, इस देश में नहीं चलेगा जो पहले चलता रहा है।
नहीं, आपकी, आपकी भाषा नहीं चलेगी, संघ का एजेंडा नहीं चलेगा और गोडसे की भाषा नहीं चलेगी इस देश के अंदर।
नहीं संदीप दुबे एक मिनट एक मिनट सर एक सवाल है।
ये गांधी का देश है, गांधी की ही भाषा से देश चलेगा।
चलिए ठीक है, गांधी का नाम आप लोग बार बार लेते हैं लेकिन गांधी के पद चिन्हों पर चलते हुए दिखाई नहीं देते।
ये कौन सी गांधी की बात कर रहे हैं?
मैं संदीप जी आपसे एक, एक सवाल का जवाब जानना चाहता हूं।
हम्म।
क्या चीज चाहिए होती है कि किसी ने गलत किया, गलत कहा और वो जगह गलत थी, वो तरीका गलत था जहां पर अनुराग ठाकुर ने बयान दिया, क्योंकि दिल्ली में चुनाव है और चुनाव आयोग ने संज्ञान भी ले लिया, और इससे ज्यादा और क्या चाहिए कि वो बात गलत है या सही है इसे ठहराने के लिए?
देखिए, एक बात गलत और सही की नहीं है, बात समझने की, इसको कहते हैं लोक लेना।
नहीं, ये बात सही है, आपने कहा ना समर्थन करते हैं आप, चुनाव आयोग ने कहा ये बात गलत है।
क्या है, जब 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 एक जनता होती है, आंदोलन में लोग हैं, लोगों के अंदर गुस्सा है कि आप कोई भी काम कर रहे हो, सो इस देश के लिए हम सबका नैतिक धर्म है कि हम लोग काम करें। अगर हम बोल रहे हैं कि कोई बुराई है, बुराई के खिलाफ भाषा का प्रयोग हो रहा है, मैं मानता हूं कि मर्यादित भाषा होना चाहिए, है ना, लेकिन जो भाषा है सर, जो भाषा उसको आप लपक के आप गद्दार कहेंगे, अपने आप को गद्दार साबित करने पे लग गए।
नहीं तो चुनाव आयोग ने क्यों, क्यों एक्शन ले लिया ये बताइए। चुनाव आयोग ने एक्शन क्यों लिया? और अगर चुनाव आयोग ने एक्शन लिया तो दिल्ली पुलिस को मुकदमा कायम करना चाहिए था, ये हम कहना चाहते हैं। कानून ये है, कानून चाहे हम हो चाहे आप हो चाहे कोई हो, मंत्री हो, सबके लिए बराबर होता है।
इस देश को, देश को बोलने तो दीजिए साहब, आप चिल्लाते बहुत है, बोलने नहीं देंगे, बोलने ही नहीं देंगे, आप बोलने ही नहीं देंगे, आप बोलने नहीं देंगे।
आप मेरी बात सुनिए, अगर चुनाव आयोग ने संज्ञान लिया है तो दिल्ली पुलिस को तत्काल एफआईआर करना चाहिए था।
दिल्ली पुलिस को एफआईआर करके कार्रवाई करना चाहिए। अगर दिल्ली पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं किया, इसका मतलब दिल्ली पुलिस सरकार की सारे के तोता हो गई है। दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस भी सरकार की तोता हो गई है।
अब देखिए, ये ये किसी को तोता कहेंगे, किसी को गाली देंगे, देश में कुछ भी अच्छा हो उसके खिलाफ खड़े रहेंगे, ये अधिकार है इनका देश का, ये अधिकार है और इससे ये देश, ये देश ये इससे चलाएंगे, ये अच्छा काम नहीं करेंगे, इनकी कोई भूमिका इस देश में अच्छा की नहीं है।
हक है हमारा, अधिकार है, अधिकार है, हमारा अधिकार है। आप बताओ क्यों नहीं एफआईआर कराए? आप क्यों नहीं जब चुनाव आयोग ने संज्ञान लिया तो दिल्ली पुलिस ने एफआईआर क्यों नहीं किया? हमको बताइए इस बात की।
ये बुरे को और बुरा बनाएंगे, गलत करेंगे और बुराई के साथ खड़े होंगे। ये इनकी नैतिक जिम्मेदारी इन्होंने तय कर रखी है कि हमें इस देश के साथ खड़ा नहीं होना है, हमें इस देश के लिए कुछ करना नहीं है,
हम तो कह रहे कि बदतमीजों को हम इतना न छोड़ देंगे, इतना बदतमीजी करने देंगे कि इनकी बदतमीजी सर चढ़ के बोलेगी।
नहीं, उस
देश में जितनी बुराई है उसको पनपाना
हम कह रहे
बदतमीजी का जवाब देने में, एक मिनट एक मिनट फजील अहमद जी, उस बदतमीजी का जवाब देने में हम अपने आप को गद्दार साबित कर देंगे, ये ठीक है
है, फैलाना है। अरे साहब, सूरज बनो ना, रोशनी दो ना सबको।
ऐसा है, राजनीति की बात सुन लीजिए, राजनीति की बात सुन लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल सुनिए सुनिए सुनिए।
कि हम गद्दार है, गोली मारो हमको, और अपने साथ साथ और लोगों को भी उकसाएंगे कि आपको भी गद्दार बोला, आपने नहीं सुना, नहीं समझा आप।
हम तो नवासी से सुन रहे, आज से नहीं, नवासी से सुन रहे, नवासी से सुन रहे कि मुसलमानों दो ही स्थान, पाकिस्तान या कब्रिस्तान। अब थोड़ा हमारी जागरूक, एक सुन लीजिए, पूरी बात होने, पूरी बात होने
देखिए जनाब, वो बीते दौर की बात हो गई, तब तो ह,
देखिए
दीजिए, पूरी बात।
हमने नहीं,
अनुराग ठाकुर,
दिक्कत क्या है कि आप अपने हम
लेकिन आपने सुना होगा,
अनुराग ठाकुर थोड़ा डर
सब लोगों को
लेकिन आज के दौर में ऐसा नारा तो नहीं
गए हमसे,
अपने
लगता।
हमारे, हमारे सुनिए, हमसे डर गए और उन्होंने मुसलमान का नाम लेके सीधे शॉर्टकट बोल दिया उन्होंने।
अनुराग ठाकुर नहीं डरे सर, सुनिए, आप अपने अपने अंदर जो है कोई के यहाँ किसी से नहीं डरता।
अरे सर, हम तब भी सुने और आज भी सुन रहे, हम तो सुनने की आदत है, हमको इस बात से कोई दिक्कत बिल्कुल।
सर कल गद्दारी करो, कल भी हम अफजल गुरु के खिलाफ थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे। जो इस देश के साथ जो बम गिरा, बमबार्डिंग करेगा, अलग अलग दिल्ली में अलग अलग स्थानों पे बम फूटते थे, उसके आज आप समर्थक हो।
जब आप सरकार में होकर के तिरस्कार करेंगे हमारा, तो हम आपसे कैसे जुड़ पाएंगे?
दिक्कत क्या है कि बुराई के कितने दिन तक समर्थक रहोगे आप, बुराई के साथ कितने दिन चलोगे?
हम गांधी के लोग हैं, मरते दम तक।
कुछ अच्छा तो कर लो। कौन से गांधी के लोग हो? किस गांधी के किसी दिखाए हुए रास्ते पे आप चलने को तैयार नहीं है।
गांधी, अब देख लीजिए कौन से, आप बताओ देश में कौन गांधी है?
सुनो, गांधी का विचारधारा कोई सही मायनों में स्थापित कर रहा है तो भारत का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है।
आपको तकलीफ है, आपको तकलीफ है। गोडसे के लोग गांधी से जलते एक मारे हैं उनको, उनके विचारों को नहीं मार सकते।
आप उसको गाली भी देते हो, सुनता भी है, और आज आपके लिए भी उतना ही काम कर रहा है, देश के हर आदमी के लिए वो काम कर रहा है।
गांधी को मार सकते हैं लेकिन गांधी के विचार नहीं मार सकते आप। आपको गांधी के विचार नहीं मार सकते आप। आप गोडसे के लोग हो,
चलिए
आप गांधी का
आप इस देश को
चलिए, वक्त खत्म हो गया,
बदनाम अपनी जुबान पे मत लो, मत लो
गोडसे की विचारधारा से नहीं चलने दिया जाएगा।
वक्त खत्म हो गया संदीप जी, वक्त खत्म हो गया।
आप गांधी का नाम, क्योंकि आप गांधी को बदनाम कर रहे हो।
अरे आपको तकलीफ हम क्यों नहीं
आप लोग
फजील साहब,
लेंगे?
गांधी का नाम लेके
दोनों, चलिए
गांधी हमारे राष्ट्रपिता
गांधी को भी
बहुत बहुत शुक्रिया
है, गांधी
बदनाम कर रहे हो।
आप दोनों का
हमारे
गांधी का
इस चर्चा में आने
राष्ट्रपिता है, हम
नाम अफजल गुरु
के लिए।
लेंगे।
का सूचक था।
तो
आप गोडसे के लोग
गांधी ने
सियासत का
आप मत लो,
भारत।
शाहीन बाग देखने को आपको मिला, बयानों का अनुराग भी आपको देखने को मिला।
आपको तकलीफ है गांधी से, आप गांधी को मारे हो, आप तो गांधी को मारोगे।
नारों में कहीं भी रियायत नहीं है, क्योंकि ये वोट की चाहत में नारे लग रहे हैं। चाहे वो ओवैसी ने Mumbai से कहा हो गोली मारो गद्दार हम हैं, हमें कहा गया, हालांकि अनुराग ठाकुर ने नाम नहीं लिया था। चुनाव आयोग ने संज्ञान लिया अनुराग ठाकुर के बयान पर, कार्रवाई भी हुई है, यानी कि बयान गलत था। अब सही गलत को लेकर एक बार फिर से बयानों का दौर, चर्चाओं का दौर, बहस का दौर चल पड़ा है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए R9tv के साथ, सिर्फ खबर के लिए।